तो आज है ये जून का फोर्थ पार्ट, मतलब इस, इस वीडियो से जून का जो भी Current Affairs है वो एंड हो जाएगा और एक दो दिन के जो लास्ट बचेंगे वो जुलाई में मैं कवर कर दूंगा। साथ ही साथ अब जो नए लर्नर्स हैं इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि इसके जो स्टार्टिंग के तीन वीडियोज़ हैं वो आपको इसी चैनल पर मिल जाएंगे। स्ट्रैटेजी सेशन अवेलेबल है, वर्ल्ड मैप की पूरी सीरीज़ अवेलेबल है, six seventh eighth N C E R T available है जो कि अब जल्दी आगे आने वाली हैं। सो काफ़ी चीज़ें आप पढ़ सकते हैं। इसके साथ साथ मेंस की एक सीरीज़ और चल रही है। तो और साथ एक इन्फॉर्मेशन और देना हूँ, दे रहा हूँ कि सैटरडे को टेस्ट होगा, ठीक है। हर सैटरडे एक टेस्ट होता है जिसमें ये Current Affairs के क्वेश्चंस आपको मिलते हैं। अनअकैडमी पर ये ऑनलाइन एक टेस्ट होगा ऐप के थ्रू। इसके लिंक वगैरह मैं नीचे Telegram Channel पे देता रहता हूँ, तो आप नीचे जो Telegram Channel है उसको भी ज्वाइन कर लेना, ठीक है। शुरू करते हैं। तो अब यहाँ पर जो है Europe is the fastest warming continent in the world. Of course आप ये कह सकते हो कि वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन तो बोल ही रहा है, साथ ही साथ कॉपरनिकस रिपोर्ट भी है। तो हमारे लिए एक सवाल बन सकता है यहाँ पर कि ये कॉपरनिकस रिपोर्ट क्या है। अब तक तो नाम ही सुन रहे थे लोगों के हम, अब ये एक रिपोर्ट के नाम से भी प्रचलित हो गया है। तो आप एटलीस्ट ये चीज़ थोड़ी सी अपने को ध्यान रखना है। अब वार्मिंग कॉन्टिनेंट वैसे भी पिछले दो तीन सालों से आप देखते आ रहे हो कि हीट वेव्स बहुत है। अभी कुछ दिन पहले पानी बहुत कम हो गया था, ड्रॉट आ गया था, वो जो हंगर स्टोन्स दिखाई देने लगे थे, तो बहुत सारी चीज़ें थी, उससे रिलेटेड है ये, ठीक है। मतलब आप ये कह सकते हो कि it has been warming twice as much as the global average. Of course overall जो ग्लोबल एवरेज है उससे ये एक स्टेटमेंट भी आ सकता है यूरोप के नाम से कि काफ़ी ज़्यादा हीट वेव्स जो है वहाँ पर बढ़ गई हैं। ओवरऑल आप कह सकते हो कि दो से तीन डिग्री टेम्परेचर वहाँ पर जो है बढ़ता हुआ हमें दिखाई दे रहा है, ठीक है। तो एक बेसिक आइडिया आप रखना, ये मेंस में कंटेंट यूज़ हो सकता है जब भी क्लाइमेट चेंज के बारे में बात करोगे या पोल्यूशन से भी बात करोगे या उसके इम्पैक्ट से बात करोगे, तो आप एक एग्जाम्पल दे सकते हो, एक, एक इस रिपोर्ट के साथ कनेक्ट करके इस बात को एक लाइन में समझा सकते हो, ठीक है। ये कुछ एक इमेज आई थी कि एब्रो रिवर जो है, बाय the way आपको बताना है एब्रो रिवर कहाँ है, चलो मैं ही बता देता हूँ यार। ये स्पेन में आप देखते हो मेडिटेरेनियन सी में, ठीक है। ये हम वर्ल्ड मैप की सीरीज़ में पढ़ते हैं, पूरी नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, डायरेक्ट वर्ल्ड मैप पढ़ सकते हो आप वहाँ से, इतने एग्जॉस्टिव कहीं नहीं मिलेगा आपको। अब ये यूरोप का जो रिकॉर्ड ब्रेकिंग हीट वेव था उस उसमें आप ये कह सकते हो कि क्या क्या चीज़ें देखने को मिली। तो हमें मालूम है कि हीट स्ट्रेस काफ़ी ज़्यादा था, सी सरफेस टेम्परेचर आसपास यूरोप का बहुत बढ़ चुका है, ओवरऑल जो ओशन वार्मिंग है वो हमें दिखाई दे रही है मेडिटेरेनियन सी के आसपास जो है। कई बार सीजनल माइग्रेशन उससे देखने को मिलते हैं स्पीशीज़ के। फिर आगे जाओगे तो मास एक्सटिंक्शन, बड़े स्तर पे चीज़ों को ख़त्म हो जाना, ये सारे ज्ञान जो है आप यूज़ कर सकते हो मेंस आंसर राइटिंग में। बेसिकली ये आर्टिकल एडिटोरियल है जहाँ पर एटलीस्ट आप ये कह सकते हो कि यहाँ से एक कंटेंट निकाल पाओगे आप, ठीक है। पीडीएफ हिंदी में जब दूंगा मैं तो उसमें ये हिंदी वर्ड आपको ऑटोमेटिकली मिल जाएंगे।
अब ये यूरोप कैसे इस चीज़ को कम कर सकता है, मतलब नॉर्मली यदि हम लोग बात करें तो आप ये कह सकते हो कि जो रिन्यूएबल, जो रिपोर्ट ये कह रही थी कि जो रिन्यूएबल एनर्जी है, ठीक है, उसको स्पेशली इलेक्ट्रिसिटी के लिए आपको यूज़ करना पड़ेगा, मतलब कोयला वगैरह ये सारी चीज़ों को थोड़ा सा कंपेरेटिवली कम कर दोगे तो एक होप है फॉर द फ्यूचर, ठीक है। तो wind and solar power generated जो है करीब करीब यूरोपियन यूनियन का इलेक्ट्रिसिटी इतने प्रतिशत जनरली बढ़ रहा है। नो डाउट आप ये कह सकते हो कि जो फॉसिल गैसेस वगैरह है उसको ओवरटेक कर रहा है धीरे धीरे, तो यही एक होप बची हुई है कि आप रिन्यूएबल एनर्जी की तरफ शिफ्ट हो, तो इसको भी आप वहाँ पर ले जा सकते हो, ठीक है। तो ये यूरोप की जो इमेज दिख रही होगी कंपेरेटिवली बहुत ही ज़्यादा आपको जो है हीट वेव्स का एक देख सकते हो कि इम्पैक्ट इसका काफ़ी ज़्यादा है। आज जो है नए बैच प्रारंभ हो रहे हैं, यानी ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ जून। तो अनअकैडमी पर इंडिया के बेस्ट एजुकेटर्स के द्वारा आप लोग पढ़ाई कर सकते हैं, कंप्लीट सिलेबस कवर कर सकते हैं। कोड सबको मेरा पता है S G Y T one zero, इस कोड से आपको डिस्काउंट मिल जाएगा, पचास प्रतिशत तक का डिस्काउंट है। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, अपने समय के अनुसार अपने रिसोर्सेज के अनुसार आप इस प्रिपरेशन को जो है और बेहतर लेवल पे ले जा सकते हैं। सो जो भी सब्सक्रिप्शन लेना चाहे वो ले लें, क्योंकि जो लास्ट डेट है वो कल मतलब तीस तारीख की ऑफ़र ख़त्म हो रहा है। आगे बढ़ते हैं, समिट विद सब्सटेंस एक नई चीज़ आई, क्या था ये भैया? वैसे भी क्लाइमेट चेंज की कहानी चली रही है, अब जो है नो डाउट अगला जैसे कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज़ होगा, कहाँ होगा वो अपन आगे डिस्कस करेंगे, बट क्लाइमेट चेंज एक बहुत बड़ा मुद्दा बना हुआ है। ये भी थोड़ा मेंस को लेकर बहुत बढ़िया थीम है, इसको ध्यान रखना। मतलब हम लोग इसमें पढ़ेंगे कि ग्लोबल साउथ का कॉन्सेप्ट क्या होता है, या एक तरह से आप कह सकते हो कि ओवरऑल ग्लोबल साउथ का मतलब क्या होता है। मतलब यदि नॉर्मली कोई कहे आपसे तो उस चीज़ को अपने को समझना है। देखते हैं, समझेंगे क्या है। देखो, एक तो पहली चीज़ तो क्या है कि नया ग्लोबल फाइनेंसिंग पैक्ट आ रहा है। मतलब क्या कि एटलीस्ट आप सिर्फ बोल नहीं सकते कि आपको टेक्नोलॉजी बढ़ानी है, तो एटलीस्ट उस चीज़ के लिए कुछ फाइनेंशियल एक नेटवर्क तो लगेगा। तो इससे संबंधित एक पेरिस में जो है न्यू ग्लोबल फाइनेंशियल जो पैक्ट है वो होने जा रहा है। इसका मेन वही है कि भाई साहब ओवरऑल हम जो भी क्लाइमेट चेंज, बायोडाइवर्सिटी प्रोटेक्शन, जो भी हमको सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स को अचीव करना है, उसमें जब भी थोड़ा बहुत कहीं एक तरह से फाइनेंस को लेकर समस्या आती है तो उससे संबंधित जो है मतलब उसको हम बेहतर लड़ सकें उस चीज़ से, ये सारे जितने चैलेंजेस हैं उसके लिए हो रहा है ये। तो एक तो ये चीज़ कि ये ग्लोबल फाइनेंसिंग पैक्ट किन किन चीज़ों के लिए होता है, तो इसमें इनइक्वालिटी भी है, ठीक है, ध्यान रखना, ठीक है। उसके बाद में किसके द्वारा ये हुआ है, तो फ्रांस और इंडिया के द्वारा ऑर्गेनाइज्ड हो रहा है, ठीक है। उसके बाद में ओवरऑल एजेंडा वही आप देख रहे हो कि फाइनेंशियल सॉलिडेरिटी होना है with the global south. अब देखना कर किसके लिए रहे हैं, हमें मालूम है क्लाइमेट चेंज, बायोडाइवर्सिटी प्रोटेक्शन, सारी चीज़ें, लेकिन वर्ल्ड में आप ऑब्जर्व करोगे तो एक थीम है, ये ऊपर का जो नीला रंग दिख रहा है ये ऑलरेडी बड़े स्तर पर डेवलप थे शुरुआत से, इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन और ये सारी चीज़ें। लेकिन विश्व का एक दक्षिण भाग ऐसा भी है पूरा आधा जहाँ पे इंडस्ट्रीज़ के नाम पे या डेवलपमेंट के नाम पे कंपेरेटिवली कम है। तो इन्हीं सब चीज़ों के लिए एक फाइनेंशियल, एक, एक तरह से आप ये कह सकते हो कि एक पैक्ट बनाया जाना है, ठीक है। अब ये जो ग्लोबल साउथ वर्ड है ये बहुत कॉमन टर्म यूज़ किया जाता है किस चीज़ के लिए, जो लो लेवल्स हैं इकोनॉमिक और, अ, इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट के लिए पृथ्वी के दक्षिणी। अब यह भारत की बात नहीं हो रही है, ओवरऑल वर्ल्ड में जो साउथ का हिस्सा है जहाँ पर ये सारी चीज़ें कंपेरेटिवली डेवलपमेंट को लेकर बहुत कम दिखाई दे रही हैं, उनको लेकर ये बात कर रहे हैं हम लोग, ठीक है। तो इससे रिलेटेड ये न्यूज़, इसमें ग्लोबल साउथ का क्वेश्चन भी आ सकता है, इसका मतलब क्या है, तो हमें मालूम होना चाहिए कि भाई जहाँ पर चीज़ें थोड़ी सी कंपेरेटिवली कम डेवलप हुई हैं विश्व के वो क्षेत्र, ये अफ्रीका, ओशनिया वगैरह, ओशनिया में ये वाले क्षेत्र नहीं तो अब ऑस्ट्रेलिया ले लो फिर, ठीक है। उसके बाद में ग्लोबल साउथ कई बार एक विजन को भी दर्शाता है कि भाई देखो ऐसा है कि जो हिस्टोरिकली नेग्लेक्ट हो चुके हैं देश, उनको आप एक तरह से, अ, बेहतर स्तर पर लेकर जाना, ठीक है। इसमें अब एक वर्ड यूज़ हुआ ग्लोबल स्टॉक टेक, ठीक है। अब ये स्टॉक टेक क्या होता है, तो एक तरह से आप ये कह सकते हो कि जो पहले क्या होता था क्लाइमेट चेंज के लिए हमने क्योटो प्रोटोकॉल वगैरह इन सब चीज़ों के लिए बात करी, खूब प्रोटोकॉल्स बनाए, फॉलो होते नहीं थे क्योंकि कोई ज़्यादा ध्यान दे नहीं पा रहा था। फिर उसके बाद पेरिस एग्रीमेंट जब आया, ठीक है, मतलब ये जिसे नहीं पता ध्यान रखना है कि हम इस तरह के इनिशिएटिव्स लेते रहते हैं, तो पहला इनिशिएटिव काम नहीं कर पाए तो दूसरा लेंगे, लेकिन दूसरे में भी पहले वाले की कमियाँ रखेंगे तो हो गया काम। तो पेरिस एग्रीमेंट की खास बात ये थी कि भैया जो भी देशों ने जो वादे किए हैं कि हम तो ये ये करेंगे, हम अच्छे से जो है रिन्यूएबल एनर्जी का प्रमोशन करेंगे और ये करेंगे, उस चीज़ का एक प्रॉपर ट्रांसपेरेंसी होनी चाहिए, उसकी एक चेकिंग होनी चाहिए। तो ये उसी तरह की थीम है कि पेरिस एग्रीमेंट में जो पहला ग्लोबल, अ, स्टॉक टेक है विल हैपन इन 2023। इसका मतलब ये है कि यहाँ पर एटलीस्ट आप ये कह सकते हो कि ओवरऑल हम लोग ये चेक करने वाले हैं या एक ऐसी प्रोसेस बनाने वाले हैं जहाँ पर हम एक तरह से ट्रांसपेरेंसी ला सकें या ओवरऑल चीज़ें क्या हो रही हैं उन पर हम बात कर सकें, ठीक है, कि जो भी गैप्स हो रहे हैं या और भी क्या कमी है उन चीज़ों को थोड़ा सा देख सकते हैं। तो ये एक थोड़ा सा ध्यान रखना, आगे भी आज की क्लास में और आने वाला है ये। तो each country has to present a climate action plan every 5 year, हर 5 साल में रिव्यू और साथ में आपको बताना भी होगा कि आगे की प्लानिंग है क्या, कहना क्या चाहते हो वाली कहानी। समझ में आ गई बात? आगे बढ़ते हैं। तो ये ग्लोबल स्टॉक टेक के बारे में पता होना चाहिए, ग्लोबल साउथ क्या होता है, ग्लोबल फाइनेंशिंग पैक्ट क्या है, ये सारी चीज़ें। विपरजॉय साइक्लोन खूब सुना हमने, लेकिन क्या कारण था जो बहुत ज़्यादा पाथ इसका डिफ़िकल्ट था प्रेडिक्ट करना, और साथ ही साथ ये अपने आप में एक तरह से प्रेडिक्ट करने में भी जिसकी तकलीफ थोड़ी ज़्यादा आ रही थी।
तो कुछ आफ्टर जिसको हम कहते हैं कि इफेक्ट्स, कुछ स्टडीज़ हैं जो आपको ध्यान रखनी है। पहली चीज़ तो कि हमें सैटेलाइट से सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाती है ना, कि मतलब किस इंटेंसिटी से आता है, क्या है, ये सारी बातें। लेकिन एक तो ये बिपरजॉय की कहानी ऐसी देखी गई कि बड़ा पाथ जो था अनसर्टेन था। एक तो दिक्कत क्या है कि सब अब तक के जो साइक्लोन्स आते थे, ज़्यादातर देख रहे थे हम लोग, तो उनकी स्पीड काफ़ी ज़्यादा थी, 12 से 14 किलोमीटर पर आवर की रफ्तार से आगे बढ़ते थे। पर भाई साहब ये थोड़े सुस्त थे, ये थोड़े जो है एक तरह से आप कह सकते हो कि ये 5 से 7 किलोमीटर थोड़े धीरे ही चल रहे थे। तो आप क्योंकि कोई भी चीज़ जो है उसकी स्पीड आने की स्पीड से भी लगाया जाता है गणित, अब वो इतना स्लो आ रहा था कि सारे कैलकुलेशंस जो हैं थोड़े से इधर उधर हो रहे थे। दूसरी बात, एक तो पाथ एक तो बहुत स्लो हो गया, और पाथ एक तो स्लो होने से मतलब इन द सेंस कि उसकी स्पीड, तो कंपेरेटिवली एक बात लर्निंग है कि साइक्लोन की जो गति होती है वो हर सबकी एक जैसी नहीं होती। यहाँ से क्वेश्चन बन सकता है, मतलब वेरिएशन आ सकते हैं। एक जनरल स्पीड भी पूछा जा सकता है कि एवरेज किस स्पीड से चलता है ये। कोई रॉकेट बन गया 700 किलोमीटर प्रति घंटे से, उसको टिक लगाया एग्जाम में कि ये तो सही है, गलत हो जाएगा वो, ध्यान रखना। तो बिपरजॉय जो था वो अपने आप में दो एंटी साइक्लोनिक कंडीशंस के बीच में फंसा हुआ था, मतलब बीच में हाई प्रेशर भी था, बीच में high pressure in the sense कि कहीं कहीं पर जो है उतना कैपेबल भी नहीं हो रहा था कि उतनी स्पीड से वो चल पाए। नहीं तो आप सोचोगे हाई प्रेशर आ गया तो फिर बारिश नहीं होनी, वो उतने तर्क मत लगाना। इट मीन्स दैट कि एंटी साइक्लोनिक सिस्टम आसपास लगे हुए थे, मतलब उतना ज़्यादा एकदम से स्पीड तेज नहीं हो पा रही थी। कंपेरेटिवली एक अच्छी चीज़ देखने को मिली कि स्पीड इसकी कम थी। दूसरी बात, ये तो हो गई कहानी। अब इससे क्या होगा कि रिकर्विंग जब होती है साइक्लोन की, जब रिकर्विंग मतलब कि आना कहीं था कहीं और पहुंच गए, ठीक है, जाना कहीं था कहीं और पहुंच गए, इट मीन्स दैट कि जब ऐसी कंडीशन, जब स्पीड स्लो हो जाती है साइक्लोन्स की, तो कई बार थोड़ा सा अजम्पशन लगाना कठिन हो जाता है। अब दूसरी बात, यदि हम लोग ये बात भी करें कि जब ऐसी अनसर्टेनिटीज़ आ जाती हैं, कोई नई नई चीज़ें जुड़ जाती हैं, तो उतनी ज़्यादा जो है अपने आप में इश्यूज़ बढ़ जाते हैं। अब रिकर्विंग क्या होते हैं? रिकर्विंग का मतलब ये होता है कि जहाँ आना चाहिए साइक्लोन वहाँ ना जाते हुए कहीं और चला गया। होता कुछ नहीं है यार, सिंपल सी कहानी। जब साइक्लोन आ रहे होते हैं तो अब जैसे ये एक ओखी का एग्जाम्पल लें, अब ये यहाँ से यहाँ इधर पहुँचने को लगा था, मतलब कहने का मतलब ये हुआ कि इन द सेंस नॉर्मली यदि हम लोग बात करें कि जब भी साइक्लोन इक्वेटर की तरफ यदि मूव करेगा तो वैसे ही कोरियोलिस काम करना बंद कर देगा, तो जनरली वो इधर तो वैसे भी नहीं जाना है। कोरियोलिस पोल की तरफ ज़्यादा देखने को मिलता है। कोरियोलिस क्या होता है, जिससे ये रोटेशन आपको पैटर्न देखने को मिले, उसके बारे में बात कर रहा हूँ, ठीक है। तो रोटेशनल पैटर्न जिसमें देखने को मिलता है, मतलब जिसके कारण विंड डिफ्लेक्ट होती है, ठीक है। तो हमारी अर्थ क्या है एक्चुअल में रोटेट होती है। अब अर्थ के रोटेशन से कोई भी चीज़ जो है सीधी नहीं चल पाती, डिफ्लेक्शन होता है, उसको हम कोरियोलिस फोर्स कहते हैं। तो पोल की तरफ कंपेरेटिवली ज़्यादा होता है। तो पोल की तरफ एक तो अट्रैक्ट हो गया, पानी जहाँ मिलेगा ज़्यादा उधर चला जाएगा। फिर कोस्टल एरिया के किनारे पानी ज़्यादा गर्म होता है उधर अट्रैक्ट होता है वो। तो कई बार ये ऐसे अट्रैक्शन के कारण भी वो नॉर्मली रिकर्व हो जाता है, मतलब ऐसा नहीं कि जो आपका पाथ होगा वहीं जाएगा, उसको अपनी अवेलेबल सिचुएशन जहाँ जहाँ मिलेंगी उसके हिसाब से वो कर्व हो जाता है। अब लेकिन एक एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काम की जो लाइन, आप बड़ा आश्चर्य होगा आपको सुन के कि ये देखो, कि जो है ध्यान रखना, cyclone spin clockwise and therefore also recurve in the opposite direction. मतलब समझते हो कि साइक्लोन जिधर रोटेट होता है जिस डायरेक्शन में, उसके अपोजिट रिकर्विंग होती है। मतलब ये कि इसका पाथ आप जरा ऑब्जर्व करो यहाँ पर कि हम नॉर्मली क्या देखते हैं कि जो है नॉर्थ हेमिस्फीयर में एंटी क्लॉकवाइज साइक्लोन घूमता है, एंटी क्लॉकवाइज, ठीक है, लेकिन इसका कर्विंग पाथ आपको जो है क्लॉकवाइज दिखाई देगा। तो जनरली ये बात भी एक एग्जाम में पूछी जा सकती है कि जब भी वो आपसे कहे रिकर्विंग के बारे में बात करे कि साइक्लोन्स जो हैं जिस दिशा में मूव करते हैं लेकिन कुछ हिस्सा उसका जो है अपोजिट डायरेक्शन में जाने का प्रयास करता है, तो खुद का घूमना और ओवरऑल पाथ दोनों में अंतर है। खुद तो मान लो एंटी क्लॉकवाइज घूम रहा है, ऐसे घूम रहा है, लेकिन ओवरऑल आप देखोगे तो वह ऐसे चला गया, इधर चला गया, राइट साइड चला गया, ठीक है। तो cyclone gets a sort of second wind by deflected right और eastward is known as recurving, मतलब नॉर्मली अपने क्षेत्र से भटक जाना, ठीक है। तो यहाँ पर हम क्या देख रहे हैं कि नॉर्थ में बना हुआ साइक्लोन यदि अब एंटी क्लॉकवाइज घूमता है नॉर्थ में, तो अब ये साइक्लोन के बेसिक्स वगैरह आपको पढ़ने हैं तो आप मेरी क्लास में वहाँ पढ़ सकते हो, शाम की सात बजे वाली में, वहाँ सब पढ़ाता रहता हूँ मैं, अभी क्लाइमेटोलॉजी ही चल रहा है। सो नीचे स्पेशल क्लास की लिंक मिल जाएगी, उस पर भी जा सकते हो। तो देखो कहने के लिए एंटी क्लॉकवाइज साइक्लोन मुड़ रहा है लेकिन जाता ये क्लॉकवाइज है, तो ऐसा भी याद रखना कई बार कि रिकर्विंग जस्ट पैटर्न के घूमने के पैटर्न के अपोजिट जाता है, ठीक है। अच्छी स्टडी है ये। अब उसके बाद में फिर से एक हीट वेव को लेकर जो है चर्चा आई थी, जिसमें उत्तर प्रदेश बिहार काफ़ी ज़्यादा परेशानी है, और दूसरी बात मानसून भी कंपेरेटिवली थोड़ा लेट आ गया, ये विपरजॉय वगैरह में मॉइस्चर के लेवल्स चेंज हो गए थे थोड़े से, तो आप ये भी कह सकते हो कि थोड़ा हीट वेव भारत के भी क्षेत्रों में पहुंच गया है। अब लेकिन हीट वेव के कई बार क्राइटेरिया पूछे जा सकते हैं जो काम के हैं। देखो होता क्या है कि आपको मैं चालीस डिग्री से बचपन में रख रहा हूँ और आपके लिए यदि थर्टी सिक्स डिग्री टेम्परेचर होगा तो आपको कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, चालीस में आदत है, छत्तीस मिल रहा है, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन किसी को आदत ही बत्तीस की और छत्तीस मिल जाएगा तो वो तो कहेगा ना मुझे, मेरे लिए तो हीट वेव है। तो हीट वेव का कोई ऐसा फिक्स क्राइटेरिया नहीं होता है, लेकिन हर जगह चेंज होता है। हिली एरियाज़ में अलग रहता है, हिली एरियाज़ में वैसे टेम्परेचर कम रहता है ओवरऑल, और वहाँ थोड़ा भी बढ़ जाएगा तो उनके लिए तो हीट वेव हो गई, पर उतने ही टेम्परेचर में आप पता लगे यहाँ नीचे सर्वाइव कर रहे हो। तो जैसा अडेप्टेशन होता है उसके अकॉर्डिंग चीज़ें होती हैं, ठीक है। यूरोप में जो हीट वेव है वहाँ नॉर्मली ठंड में टेम्परेचर होता है, तो आदत जिसकी जैसी हो, क्योंकि वहाँ की सारी सिचुएशन, वहाँ की सारी स्पीशीज़ उस तरह का अडेप्टेशन में रहती है, तो उतना इशू फिर बढ़ जाता है। So plains and hilly regions के बारे में हम बात करेंगे तो याद रखना है बहुत इंपॉर्टेंट क्राइटेरिया है कि यदि मान लीजिए किसी भी जगह का maximum temperature at least plain वाले रीजन के बारे में यदि हम लोग बात करें तो तीस डिग्री मतलब चालीस डिग्री यदि हम लोग हो जाए या चालीस डिग्री तक पहुंच जाए तो वो एक हीट वेव की कंडीशन में पहुंच जाता है, और हिली एरियाज़ में तीस डिग्री के आसपास यदि पहुंच जाए तो वो हीट कंडीशन की तरफ चला जाएगा। या आप कह सकते हो जो भी वहाँ पर नॉर्मल टेम्परेचर है हिल में या प्लेन में, ठीक है, वहाँ पे यदि साढ़े चार से साढ़े छः डिग्री के आसपास यदि ये बढ़ रहा है टेम्परेचर, तो वो एक हीट वेव की कंडीशन आ जाएगी। मतलब नॉर्मल टेम्परेचर आपके यहाँ का जो भी है उसमें यदि इतना, इतने टेम्परेचर की बढ़ोतरी हो गई तो वो आपकी हीट वेव कहलाएगी, ठीक है। या आप ये कह सकते हो कि यदि ओवरऑल 45 डिग्री कहीं भी पहुंच गया है तो मतलब आप कह सकते हो कि हीट वेव आई गई है। 47 डिग्री यदि पहुंच गया है तो सीवियर हीट वेव क्या उसमें आ गई। तो ऐसे क्राइटेरियाज हैं, मतलब टेम्परेचर जो अवेलेबल है उसके अकॉर्डिंग तो है ही क्राइटेरिया, लेकिन साथ में एक मैक्सिमम क्राइटेरिया भी दे दिया है इन्होंने। तो देखो यदि कोई प्लेन एरिया है तो 40 डिग्री और एटलीस्ट जो है 30 degree for the hilly areas. लेकिन अब उसमें यदि बढ़ोतरी हो गई किसमें, 4 से साढ़े छः डिग्री बढ़ोतरी हो गई तो वो हीट वेव के केस में आ जाएगा, यहाँ तक कोई दिक्कत। लेकिन एक्चुअल में यदि ओवरऑल ही किसी जगह का इतना हो गया, हिल और इसको छोड़ो आप अलग से यदि टेम्परेचर ही देखना है आपको, आपको पता ही नहीं है कि मेरे हिल में रह रहा हूँ कि क्या रह रहा हूँ, इसको देख लो पैंतालीस सैंतालीस डिग्री हो रहा है, मतलब 45 डिग्री हो रहा है, मतलब अब हीट वेव के केस में आ रहा है। ये क्राइटेरियाज एग्जाम में आ सकते हैं। कोस्टल एरिया की भी यही कहानी है कि जो एवरेज टेम्परेचर है उससे साढ़े चार डिग्री यदि बढ़ रहा है या 37 डिग्री से ज़्यादा यदि एक्चुअल मैक्सिमम टेम्परेचर हो रहा है तो कोस्टल रीजन में हीट वेव की कंडीशन आपको देखने को मिल जाती है। एक वेट बल्ब टेम्परेचर की कहानी भी होती है, हालांकि ये साइंस है थोड़ा सा, आपको याद रखना है। Wet bulb temperature it means that कि जहाँ पर ह्यूमिडिटी और टेम्परेचर जब ये ज़्यादा हाई हो जाता है, टेम्परेचर भी ज़्यादा हो गया, ह्यूमिडिटी भी ज़्यादा हो गई, ठीक है, समझ रहे हो कि मतलब एवोपरेशन करने की स्थिति भी बन गई लेकिन ऑलरेडी ह्यूमिडिटी ज़्यादा है, तो फिर ह्यूमिड कंडीशन बहुत बन जाए, मतलब वो बहुत सीवियर केस कहलाता है। तो ये लाइन थोड़ी सी याद रख लेना कि combination of high temperature and high humidity, combination of high temperature and high humidity wet bulb temperature की ओर ले जाती है। तो ये एक कीवर्ड भी आ सकता है अपने लिए एग्जाम में। आगे बढ़ते हैं। अ, बाकी तो फैक्टर जो कंट्रीब्यूट करते हैं इंटेंस हीट वेव को, high temperature, drought condition, climate change, atmospheric condition, ये सारी चीज़ें जो हैं बहुत, मतलब यहाँ पर आप ये कीवर्ड्स यूज़ कर सकते हो मेंस में। इसके साथ साथ रीज़न जो है काफ़ी ज़्यादा जो अभी बढ़ गए थे, काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में आ गए थे कि इतने लोग चपेट में आ गए और ये हो गया वो हो गया, तो बड़ी समस्या है। ओवरऑल हेल्थ पे असर आ जाता है, काफ़ी ज़्यादा हॉट कंडीशन अडेप्ट नहीं कर पाते, फिजिकल एक्टिविटीज़ में काफ़ी बदलाव जो है, तो ये सारी चीज़ें जो हैं ओवरऑल ये इम्पैक्ट आने के कारण काफ़ी डेथ वगैरह भी देखने को मिली थी, ठीक है। इम्पैक्ट ऑफ और इम्पैक्ट क्या होगा, human health, cost of living, mortality rates, economic impact, इनको भी आप और, और बढ़ा सकते हो मेन आंसर राइटिंग में कि भाई बहुत आफ्टर ऑल लाइवलीहुड पर ही सवाल है एक तरह से कह सकते हो आप। तो हीट एक्शन प्लान जो है हम लोगों ने बनाया हुआ है, तो डिजास्टर मैनेजमेंट के तहत ये बातें करते हैं हम लोग कि heat action plan overall health issues से रिलेटेड जो, तो इसको आप ज़रूर ऐड करें कि जितने भी, अ, क्रूशियल गाइडलाइंस प्रोटोकॉल्स के तहत हर शहरों में, अब जैसे स्कूल के बारे में बात करें अपन कि स्कूल में भी जो है कुछ दिनों के लिए मना कर देते हैं कि भाई 2-3 दिन थोड़ा लेट बंद कर दो स्कूल, गर्मी ज़्यादा हो रही है। तो ये कि ये हीट एक्शन प्लान के तहत ये चीज़ें होती हैं कि जो स्टेट, सिटीज़, म्यूनसिपल बॉडीज़ जो हैं प्रॉपर फॉलो करें, mitigate the impacts of extreme heat wave, तो ये इसको आप ऐड ज़रूर करें इस कॉन्टेंट को। उसके बाद में Mahadayi river in Karnataka may not find any takers, it means that कि, आ, इससे रिलेटेड एक न्यूज़ भी रही है, महादई रिवर क्या होता है, क्या सारी चीज़ें हैं, उनको हम लोगों को थोड़ा सा देखना है। अब नॉर्मली यदि हम लोग बात करें इसमें, ध्यान से सुनना मेरी बात, कि महानदी जो महादेई रिवर है, कई बार यही सवाल मांडवी रिवर को लेके आएगा तो कंफ्यूज हो जाएंगे, दोनों एक ही होती हैं। गोवा की रिवर है भाई साहब, ये गोवा दिखाई दे रहा होगा आप लोग, महादेई रिवर, मांडवी रिवर भी इसको हम कहते हैं। मांडवी एक होती है और एक इधर जुआरी रिवर आ रही होती है, तो मांडवी ही महादेई रिवर है, ठीक है। उससे संबंधित ये न्यूज़ था, लेकिन न्यूज़ से ज़्यादा काम का हमारे लिए कंटेंट काम का है कि भाई क्या चीज़ है। गोवा, कर्नाटका और महाराष्ट्र के इन क्षेत्रों में ये फैली हुई है, मतलब इन द सेंस कि इसका जो बेसिन है एक तरह से आप कह सकते हो। दूसरी बात, इसके साथ प्रॉब्लम ये वैसे भी मलप्रभा और महादेई रिवर का डिस्प्यूट आपने सुना होगा, क्योंकि ये जो ओरिजिन है इनका कॉमन है। अब मान लो यहाँ डैम वैम बना दे कर्नाटक, तो इधर ओरिजिन ही ना आ पाए, पानी ना आ पाए, तो बहुत सारे डिस्प्यूट्स भी बने रहते हैं। तो महादेई गोवा की रिवर याद रखना, वेस्टर्न घाट भी पूछ सकता है, भीमगढ़ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है कर्नाटक वाला, ठीक है, ये पॉइंट अच्छे से याद रखना। इसके बाद में रिवर मांडवी भी कहते हैं इसको गोवा में हम लोग। सलीम अली बर्ड सेंचुरी आपको गोवा का वहाँ पर देखने को मिल जाएगा, ठीक है। उसके बाद में अरब सागर में जा रही है ये रिवर। बेसिक बेसिक ज्ञान है जो उस मैप से आप लोग आराम से देख सकते हो, ठीक है। तो इस चीज़ को दूध सागर फाल हैं, उसके बाद में ये वज्र फाल वगैरह, ये ऐसे बहुत सारे कंटेंट आपको मिल जाएगा। लेकिन ठीक है, मेरे हिसाब से नदी का फ्लो वगैरह भी थोड़ा सा बस आप लोग याद रखें कहाँ से कहाँ। तो इधर आपको भीमगढ़ याद रखना है, इधर सलीम अली याद रखना है गोवा में, ठीक है। कोल मंत्रालय initiate star rating registration process for coal lignite mines. अब सीधी सी कहानी है कि ये रजिस्ट्रेशन प्रोसेस में थोड़े से कुछ बदलाव आए हैं, लेकिन अब क्या है ये स्टार रेटिंग पॉलिसी क्या होती है, इनको सब हम लोग देखते हैं। देखो, ओवरऑल परफॉर्मेंस और sustainability of coal and lignite mining in the country by, अब ओवरऑल आप ये कह सकते हो कि जो हमारे माइनिंग वगैरह की जो प्रोसेस है उसमें सुधार लाने के लिए सारी चीज़ें कर रहे हैं। इसमें आप ये कह सकते हैं कि एडवांस माइनिंग टेक्नोलॉजी को बढ़ावा मिले, सारी चीज़ें, नहीं तो वही पुराने तरीकों से फिर ओवरऑल बहुत सारे इसके फिर नेगेटिव इम्पैक्ट्स भी होने लगते हैं। अब इसमें ये चीज़ आपको जो है थोड़ी सी ध्यान रखना है कि क्या क्या चीज़ें जो हैं ओवरऑल पैरामीटर्स पर इवेल्युएशन कर रहे हैं, या एक तरह से रेटिंग रेटिंग देना, इट मीन्स दैट कि ओवरऑल परफॉर्मेंस को देखना, ओवरऑल परफॉर्मेंस को एक तरह से चेक करना, माइनिंग ऑपरेशन किस तरह से हो रहा है, environment रिलेटेड पैरामीटर्स देखने वाले हैं, adaptation technology, best mining practices, economic performance. देखो ये कंटेंट मेंस में यूज़ होगा, मतलब कल को या इंटरव्यू में आप बोल सकते हैं कि हम क्या कर रहे हैं, मतलब माइनिंग अपने उसमें क्षेत्र में क्या नया कर रही है। तो ओवरऑल उस चीज़ को ठीक करने के लिए, सस्टेनेबिलिटी को बढ़ाने के लिए, इन सारी चीज़ों को ठीक रखने के लिए ये सारी बातें जो है हम लोग देख रहे हैं, ठीक है। तो एक कंटेंट अपने को यहाँ पर भी काम आ जाएगा। इसके बाद में कोल कंट्रोल ऑर्गेनाइजेशन, ये एग्जाम में मतलब आ सकता है, क्या है ये, तो 1916 में इसको स्टैब्लिश किया गया था। उसके बाद में ये रिस्पॉन्सिबल होता है for ensuring fair production and commercial transaction, कि भाई सब कुछ सही चलता रहे, कमर्शियल ट्रांजेक्शन ठीक वगैरह हो, मतलब ये बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है, किस मंत्रालय के अंतर्गत आता है ये सब कुछ पता है। उसके बाद में जितने भी कोल प्रोडक्शन डेटा है, प्राइवेट पब्लिक सेक्टर का, इसका बनाने का काम है, ये सारी इंपॉर्टेंट चीज़ है, ठीक है। तो ये बेसिक याद रखना कि कोल कंट्रोलर ऑर्गेनाइजेशन का काम क्या है।
हालांकि रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ मैंने अलग से और लिख दी है, कभी-कभी मेंस में भी डायरेक्ट पूछ ले, कोई भरोसा नहीं है। तो ओवरऑल जो है किस तरह का कोयला है, उसकी क्लास ग्रेड वगैरह इसको डिफाइन, डिफाइन करना, ठीक है, ओवरऑल मेंटेनेंस रखना, ठीक है, तो इसको और आप पढ़ लीजिएगा, हिंदी में भी मैं दे दूंगा आप लोगों को। टाइप्स ऑफ कोल आपको पता है, सबसे बेस्ट क्वालिटी एंथ्रेसाइट होता है, ये भी आप पढ़ने के लिए आपको दे दिया है मैंने, आप आराम से पढ़ लेना। सेकंड नंबर का कोल बिटुमिनस होता है, लिग्नाइट और फिर सब मतलब एक तरह से पीट, इन द सेंस कि आप ये कह सकते हो कि मतलब आप ये कह सकते हो इसके बीच में है ना, फिर इसके बाद आएगा पीट, सब बिटुमिनस मतलब लिग्नाइट और इसके बीच में, मतलब ये टाइम पीरियड के हिसाब से भी डिसाइड कर सकते हो कि जो सबसे पहले से बन रहा होता है वो सबसे बेस्ट क्वालिटी का होता है, और एंथ्रेसाइट मतलब जिसमें ऐश कंटेंट राख कम होगी, ऊर्जा ज़्यादा रहेगी, पोल्यूशन कम करेगा, ये सारी बात। तो अब इसके बाद एक गंगोत्री नेशनल पार्क भी न्यूज़ में है जो कि याद रख सकते हो, बट उसको मैंने अभी यहाँ पुटअप किया नहीं क्योंकि गंगोत्री नेशनल पार्क वैसे भी खूब पढ़ लिया हमने नेशनल पार्क्स में, उत्तराखंड में है, ध्यान रखना है ना, Uttarakhand Gangotri national park. Next one is blue ocean event. अब ब्लू ओशन इवेंट क्या होता है, ये डायरेक्ट कीवर्ड आ सकता है एग्जाम में अपने लिए। तो ब्लू ओशन, अ, जो इवेंट है वो एक तरह से आप ये कह सकते हो कि आर्कटिक ओशन जो है गर्मियों में आइस फ्री हो रहा है काफ़ी ज़्यादा। तो ब्लू ओशन इवेंट का सीधा कनेक्शन याद रखना, ice free event Arctic region से है, ठीक है, अ, समर मंथ में स्पेशली। मतलब एक ऐसे सिनेरियो जहाँ पर एक्सटेंट ऑफ आइस सी जो है आर्कटिक में वो पूरा ही जो है बिल्कुल एक तरह से क्या हो गया है, कम होता जा रहा है, ठीक है। तो ये चीज़ आप लोग ध्यान रख सकते हैं, मतलब अपने टिपिंग पॉइंट पे पहुंच गया है कि इसके बाद भैया मतलब वापस रिपीट मतलब वापस स्नो का आना, वो इस स्तर पे आना थोड़ा सा कंपेरेटिवली कठिन होगा। सो ब्लू ओशन इवेंट का संबंध एटलीस्ट याद रखना आर्कटिक ओशन से है। तो एक, अ, हिंदू कुश रिलेटेड एक रिपोर्ट भी आई है जो कि याद रखना, वाटर आइस सोसाइटी इकोसिस्टम, मतलब सारे कनेक्शन, वाटर की अवेलेबिलिटी, फिर पूरा इकोसिस्टम तक कनेक्शन, सोसाइटी तक कनेक्शन, उससे संबंधित एक रिपोर्ट है, किसके द्वारा रिलीज हुई है तो याद रखना इंटीग्रेटेड माउंटेन डेवलपमेंट रिपोर्ट, ठीक है। इसके बाद में आप ये कह सकते हो कि one of the highest mountain region है। अब, अब आपको पता ही है कि हिंदू कुश रीजन क्या है, तो ये रिपोर्ट का तो इतना कंटेंट अपने को याद रखना है कि किसके द्वारा ये आई है। साथ ही साथ अपने को पता होना चाहिए हिंदू कुश रीजन कहाँ है, तो इंडिया का वो जो पूरा पा-, पार्ट है नॉर्थ वाला रीजन, इधर फिर आप अफगानिस्तान वगैरह के क्षेत्र में, तो पर्वत आप, आपको अफगानिस्तान में मिलता है, बट जो हिंदू कुश पूरा रीजन हम एज अ जब थर्ड पोल की तरह बात करने लगते हैं या स्नो कवर्ड रीजन की तरह बात करने लगते हैं, तो तीसरा पोल या उसको वाटर टावर ऑफ एशिया कह रहे हैं, क्योंकि बहुत सारी नदियाँ भी वहाँ से शुरू होती हैं। तो ये पूरा जो रीजन है, अ, बर्फ़ से ढका हुआ, उसको हम लोग हिंदू कुश रीजन कहते हैं। हिंदू कुश रीजन का मतलब याद रखना कि पर्वत को लेकर नहीं है सिर्फ, अफगानिस्तान का माउंटेन तो है ही, लेकिन उसके साथ ये पूरा हिमालयन बेल्ट और ये सारी चीज़ें, इतने सारा रीजन को हम लोग कंसिडर कर रहे होते हैं। बहुत सारी नदियाँ, बहुत सारे लोग इस पर डिपेंडेंट हैं, तो इससे रिलेटेड ये रिपोर्ट थी, तो थोड़ा सा इसके बारे में ध्यान रखना। इसके अलावा जो agriculture, Indian agriculture, Indian council for agriculture and research जो है, उनके द्वारा एक central tuber crop research institute जो है, अ, नॉर्मली न्यूज़ में बना रहता है, तो उनके द्वारा ये प्लान किया गया है कि अब हम एक रेनबो डाइट कैंपेन चलाएंगे। अब ये रेनबो डाइट क्या होता है, ठीक है, तो रेनबो डाइट का मतलब ये है कि अलग-अलग एक तरह से आप ये कह सकते हो कि मील प्लान है ये, जिसमें अलग-अलग कलर के फ्रेश फ्रूट्स और वेजिटेबल्स कंसिडर किए जाते हैं उस डाइट में, ठीक है। दूसरी चीज़ इंपॉर्टेंट बात ये याद रखनी कि इसमें जो है ट्यूबर बेस्ड रेनबो डाइट है ये, tuber, tuber based in the sense tuber crop based. अब ये ट्यूबर क्रॉप क्या होते हैं तो आपको मालूम होना चाहिए, ये जो अंदर अपने को जड़ों के रूप में दिखाई दे रहे होते हैं, तो ट्यूबर बेस्ड है ये। तो बेसिक चीज़ अपने, अच्छा ट्यूबर क्या होता है तो ये हमें मालूम है कि overall sweet potato, cassavas, potatoes, ये सब इसमें कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट्स वगैरह भी रहते हैं, मिनरल्स, विटामिन सब कुछ रहते हैं, तो इनसे संबंधित है रेनबो डाइट, ठीक है। तो ज़्यादा परेशान नहीं होना किसके द्वारा, ये याद रखना। मील प्लान में क्या कर रहे हैं, different colour fresh fruits and vegetables भी हैं, साथ में ट्यूबर बेस्ड रेनबो डाइट इसमें रखी गई है, तो ये चीज़ थोड़ा सा याद रखें आप लोग, ठीक है, ताकि ये हर जगह चलाने के कैंपेन की तरह बात कर रहे हैं, ताकि थोड़ा सा और मेल न्यूट्रिशन वगैरह जो है वो कम कर सकें स्पेशली हम लोग, और ट्राइबल पॉपुलेशन की जगह पे स्पेशली, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। ये central tuber crop research institute कोई पूछ ले अपने से तो भाई कहाँ पर है, तो ये भी पता होना चाहिए कि ये जो चीज़ हमें दिखाई दे रही है ये तिरुवनंतपुरम आपको देखने को मिलेगा, तिरुवनंतपुरम में, और काफ़ी पहले से फाउंडेड है। ये बेसिक ज्ञान है, याद रखना, प्रीलिम्स में काम आ जाता है। सनफ्लावर हमेशा सन को ही फेस क्यों करता है, कभी ऐसे सवाल बन गए तो हमेशा याद रखना there is a process called phototropism. Phototropism शब्द को याद रखें आप। फोटोट्रॉफिज्म क्या होता है, तो एक तरह से आप ये कह सकते हो कि एक रिस्पॉन्स रिलीज़ होता है, एक स्टिमुलेशन रिलीज़ होता है इसमें फ्लावर में या कोई भी ऐसी प्रजाति में। अब इसमें विजिबल लाइट को देख के, मतलब लाइट से ये चीज़ जो है स्टिमुलेशन हो रहा है। अब ये स्टिमुलेशन जो होता है एक हार्मोन से होता है, वो हार्मोन को हम ऑक्सिन्स कहते हैं, ठीक है। तो ऑक्सिन इज़ द कीवर्ड, ये एक क्वेश्चन बन सकता है। फोटोट्रोपिज्म, फोटो सनलाइट, ऐसे याद रख लो, तो ये हार्मोन पूछा जा सकता है, इसके कारण ये बेसिक ज्ञान याद रखना। अब ये ऑक्सिन हार्मोन जो होता है, एक तरह से आप ये कह सकते हो कि एमिनो एसिड्स वगैरह से बन रहा होता है, जिसमें हम ट्राइफोटोफन कहते हैं, या फिर कार्बोहाइड्रेट्स के ब्रेकडाउन ग्लाइकोसाइड्स जो है उसके दौरान भी इसका डेवलपमेंट होता है। तो ये कीवर्ड्स हैं, एक दो बार एटलीस्ट आप लोगों को मेरे हिसाब से यहाँ पर पढ़ना चाहिए, आराम से इसको ध्यान रखना, ये काम का है, ठीक है। पॉजिटिवली फोटोसेंट्रिक प्लांट्स जो होते हैं या फोटोट्रॉफिक होते हैं, वो हमेशा एक तरह से ये कह सकते हो आप कि when one side of plant is shaded, greater quantities of auxin are produced on the darker side, ठीक है। This cause that side of plant to grow fast. In case sunflower the phenomena is pronounced so as make the flower turn towards the sun. It means that कि आप ये कह सकते हो कि ये जो रिलीज़ हो रहा है हार्मोन ऑक्सिन, ये मेन कहानी है जिसके कारण ये सनफ्लावर जो मतलब एक तरह से आप देख रहे हो वो सन के डायरेक्शन में इसका जो है पैटर्न आपको देखने का मिल जाता है। तो ये वही है कि रिलीज़ जो हार्मोन हो रहा है उससे रिलेटेड है। तो ये बेसिक ज्ञान है, ज़्यादा इसमें आगे जाने की ज़रूरत नहीं, ये पॉइंट काम के आप लोग पढ़ लेना, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, Bonn climate meet take away. अभी रिसेंटली जो बॉन क्लाइमेट मीट हुआ था, एक्चुअल में जो सी ओ पी ट्वेंटी एट हो रहा है दुबई में, उसके पहले एक मीटअप था ये, ठीक है, क्लाइमेट चेंज से संबंधित, जो क्लाइमेट और भी नेगोशिएशंस करने हैं। तो इसमें जो है मेन यही था कि भैया हमें जो ग्लोबल स्टॉक टेक है, इट मीन्स दैट कि जो अभी मैं स्टार्टिंग में डिस्कस कर रहा था कि ओवरऑल आपकी जो प्लानिंग है वो सब चीज़ हमें बतानी पड़ेंगी, ठीक है, उसको एक्सेस करेंगे, उसके बारे में उसकी ट्रांसपेरेंसी वगैरह होनी चाहिए और क्या चीज़ करी है आपने, क्योंकि सिर्फ डिसीजन लेके छोड़ देंगे तो कुछ नहीं है। तो हर पाँच साल में एक प्रॉपर स्टॉक टेक होना चाहिए, मीन्स एक ऐसी एक्सरसाइज होनी चाहिए जिसमें जो आपने प्रोग्रेस की है वो देख पाएँ, ठीक है। ऐसे ही एक मिटिगेशन वर्क प्रोग्राम भी जो है इसमें बात की गई, एक अनदर मैकेनिज्म जो है T C O P twenty six में आया था, जिसमें यदि मान लीजिए एनर्जी एमिशंस जो हो रहे हैं उनको एकदम से आपको बंद करना है तो एक थोड़ा सा इंटेंसिव वो है कि तुरंत जो है चीज़ों को कम करने के लिए ये प्रोग्राम लाया गया था। बट खैर ठीक है, ये इस बार ज़्यादा न्यूज़ में थोड़ा सा पढ़ के रखना है ना, ग्लोबल स्टॉक टेक क्या होता है। उसमें फिर हमने मैंने बताया आपको कि समस्या इनकी बीच की बस यही है कि फाइनेंस को लेकर। दूसरी बात, कई बार किसी चीज़ में एग्रीमेंट डिसएग्रीमेंट्स हो जाते हैं कि भाई हमने तो बोला था फिर नहीं किया, तो किसी ने टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र की बात की, फाइनेंस की बात की, तो उसमें काफ़ी ज़्यादा इश्यूज़ वगैरह रहते हैं। तो ये सब मीटअप में क्या है, चीज़ें थोड़ी सी और सॉल्व होने का प्रयास होता है, ताकि यहाँ पर जब ये मीटअप करें तो चीज़ें और कुछ बेहतर डिसीजन पे निकले। यहाँ पर से मेरा मतलब सी ओ पी ट्वेंटी एट में, ठीक है। आगे बढ़ेंगे अब हम लोग इसमें कि आ, मन की बात में जो मियावाकी जो था इस बार मेंशन हुआ है, तो मियावाकी फॉरेस्ट एक बार न्यूज़ एग्ज़ाम में आने के बाद तो सबको पता ही हो गया था कि जापानीज़ मेथड है, फॉरेस्ट लगाने की बात कर रहे होते हैं हम लोग, जहाँ मतलब ओवरऑल सॉइल को ठीक करना और साथ में इंपॉर्टेंट बात ऐसे प्लांट्स लगाना नेटिव ट्रीज जो वहाँ लग सकें। हर कोई से हम कई बार लगा देते हैं तो वो डेवलप नहीं हो पाते, तो इनका मानना है वहाँ पर आप सिर्फ ऐसी चीज़ें लगाओ जो एटलीस्ट आप तुरंत जिसका डेवलपमेंट हो सके, तुरंत फॉरेस्ट जहाँ पर लग सके। तो इसमें ऐसे डिफरेंट टाइप्स ऑफ ट्रीज़ हम एक ही साथ लगाते हैं जो उसी environment में लग सकते हैं। इससे फिर बड़े स्तर पर दस से तीस गुना तक जो है फॉरेस्ट बड़ी तेज़ी से बढ़ जाता है। मैं पहले ऐसा था, अब ऐसा हो गया इस तरह से, ठीक है। तो वही मियावाकी फॉरेस्ट प्लांटेशन का और कंटेंट मैंने दे दिया है, पढ़ लीजिएगा। बेलाइज बेलमोपान को पढ़ लेना, ये थोड़ा सा न्यूज़ में है, ठीक है। बेलाइज बेलमोपान मतलब ये नॉर्थ अमेरिका और साउथ अमेरिका के बीच में आपको देखने को मिलेगा।
इसके बाद में जैसे हम लोग आगे जाएंगे, अच्छा और बेलाइज में कुछ पढ़ना है क्या सर? तो आप नॉर्मली उसकी लोकेशन वाइज भी पढ़ लोगे तो इधर अटलांटिक ओशन है, इधर पैसिफिक ओशन है, लेकिन ये टच तो इधर अटलांटिक की तरफ ही कर रहा है, ये भी ध्यान रखना। मतलब सेंट्रल अमेरिका के रीजन में आपको ये देखने को मिलेगा। हालांकि वहाँ पर कुछ नदियाँ हैं, जैसे होंडो रिवर है, बेलाइज रिवर है, माया माउंटेन है, माया सिविलाइजेशन भी बड़ा फेमस है इस क्षेत्र में, तो ये थोड़ा सा याद रखेंगे आप। अब है mineral security partnership. Mineral security partnership से संबंधित ये न्यूज़ में आया है। अब ये क्या है, तो बहुत ही बेसिक चीज़ है कि यूएस के साथ जो है आ, हम लोग ये इनिशिएटिव ले रहे हैं। इट मीन्स दैट कि एक नया इनिशिएटिव है जिसमें हम क्रिटिकल मिनरल्स को मेक श्योर करें कि भाई अवेलेबिलिटी मिल जाए। क्रिटिकल मिनरल्स का मतलब क्या होता है, जिससे हम आज के टाइम पे जो भी हम टेक्नोलॉजी डेवलप कर रहे हैं उनमें इनका बहुत इस्तेमाल होता है। ये ऑलरेडी क्रिटिकल मिनरल के नाम पे मैंने एक वीडियो बनाया हुआ है, बट बेसिक या आइडिया आप रख सकते हो, जैसे graphite, lithium, cobalt, EV batteries वगैरह बनानी है, सब कुछ अब टेक्नोलॉजी बड़े लेवल पे ले जाना है, तो ये मिनरल्स अब इतनी बड़े स्तर पे हमारे पास है नहीं, तो फिर हम इस तरह की पार्टनरशिप जनरली कर रहे होते हैं। तो ये यूएस के साथ मिनरल सिक्योरिटी पार्टनरशिप हुई है, ठीक है। उसके साथ में एक चीज़ और आपको याद रखना है कि इसकी अवेलेबिलिटी क्या है, तो focus of the grouping would be on supply chain of mineral such as cobalt, nickel, lithium और सत्रह जो रेयर एलिमेंट्स होते हैं, रेयर एलिमेंट जो लेंथेनाइड सीरीज है, सीरीज़ है उससे रिलेटेड है ये, ठीक है। तो इनके सप्लाई के लिए ये एक तरह से आप कह सकते हो ओवरऑल हम लोगों ने जो है क्रिटिकल मिनरल्स की सप्लाई को ठीक करने के लिए ओवरऑल ये सारी चीज़ों को ठीक करने के लिए मिनरल सिक्योरिटी पार्टनरशिप बनाया हुआ है। Next one is Fibonacci spirals. कभी कभी ये वर्ड एग्जाम में डायरेक्ट आ सकता है। आप इमेजिन करिए कि इस बार प्रीलिम्स में ये आ जाता तो घबराहट होती कि पता नहीं यार ये कैसे आ गया, कहाँ से आ गया। तो आपको एक बेसिक आइडिया तो हो कि एटलीस्ट चल क्या रहा है जीवन में या क्या कंडीशन है ये। तो फिबोनाची स्पाइरल्स जो होते हैं ये इस तरह की ये संबंधित जो अक्सर आपने फ्लावर्स वगैरह का एक अरेंजमेंट देखा होगा वो है। तो कई बार हमें नहीं समझ में आता कि इसका संबंध एनिमल से है कि प्लांट से है कि क्या है, तो एटलीस्ट याद रखना है कि ये प्लांट से संबंधित है। एक पैटर्न सीक्वेंस जो है देखा जाता है इसमें कि अगला जो रो बन, मतलब अगला जो पैटर्न बनेगा वो पिछले वाले के एडिशन में होगा, कि जैसे one plus one two, two plus one three, three plus two five, तो इस तरह का एक सीक्वेंस आपको देखने को जाना। तो ये एटलीस्ट याद रखना फिबोनाची स्पाइरल्स का संबंध किससे होता है, ठीक है। तो ये कॉमनली बिलीफ है कि प्लांट जो है इस तरह का एक कंसिस्टेंट पैटर्न दिखा रहे होते हैं, तो उससे संबंधित है ये। इसके बाद में माया सिटी जो है वो डिस्कवर की गई थी, तो व्हाट इज़ माया सिविलाइजेशन, तो वही मैक्सिको सेंट्रल अमेरिका वाला रीजन है उससे संबंधित है। तो ये इतना भारत भारत वगैरह में मत चले जाना, ये किस क्षेत्र का ये थोड़ा सा ध्यान रखना, ठीक है। ये बेलाइज वगैरह में जो मैं अभी बता रहा था, होंडुरास वगैरह नीचे और आओगे आप तो। इसके बाद में ये कहाँ बता रहा था मैं, ये माया सिटी सेंट्रल अमेरिका समझ गए ना आप, ये वाला रीजन ये।
आगे बढ़ेंगे, अदर जो एंशिएंट और सिविलाइजेशन आपको दिखाई दे रहे हैं तो इसमें ये आप मैच द कॉलम के लिए थोड़ा सा याद रख सकते हैं, इफ़ यू वांट, कंटेंट आपको मिल जाएगा। इसके बाद अब हम लोग जो है मैक्सिको और युकाटन पेनिनसुला के बारे में बात कर लो कि मैक्सिको काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में ही था, तो अलग अलग सिविलाइजेशन वगैरह हमने देखा बेलाइज मेलमोपान के नॉर्थ में। ये मैक्सिको का युकाटन पेनिनसुला भी आपको पता होना चाहिए। एक क्वेश्चन आ सकता है कि युकाटन पेनिनसुला किसका है, तो अपने को मालूम रहे कि भाई युकाटन पेनिनसुला जो है वो इनडायरेक्टली जो बात कर रहे हैं हम लोग वो किसके बारे में बात हो रही है, तो मतलब एटलीस्ट इतना तो हम लोग ध्यान दे पाएँ कि ये मैक्सिको के बारे में बात कर रहे हैं, ठीक है। ये सारी चीज़ें हैं। कैपिटल तो आपको सब पता है, ठीक है। सियरा माड्रे करके एक यहाँ पर माउंटेन रीजन्स हैं, वो भी मालूम होना चाहिए। सियरा माड्रे, ये इसके बीच की एक रिवर जो इस बार स्टेट पीसीएस में पूछी जा सकी, मतलब जा चुकी है और पूछी जा सकती भी है कि रियो ग्रैंडे रिवर, तो ये पता हो अपने को, Rio Grande river between USA and Mexico, basic idea होना चाहिए। नेक्स्ट वन, रातापानी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के बारे में ध्यान रखें। अब रातापानी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो है यहाँ पर अपने को ध्यान रखना है कि मध्य प्रदेश की बात हो रही है, ठीक है, टाइगर्स के लिए भी फेमस है हालांकि ये। तो ये अपने को मध्य प्रदेश में जब आप देखते हो तो नो डाउट मध्य प्रदेश में आपको ये रीजन जो है नीचे सतपुड़ा का है, तो जस्ट सतपुड़ा के नॉर्थ में विंध्यन का पार्ट आता है। ये कई बार कन्फ्यूजन हो सकता है कि सत सतपुड़ा का पार्ट है क्या ये, बट ध्यान रखना सतपुड़ा से थोड़ा सा नॉर्थ में मिल रहा है आपको। नेशनल पार्क के अंतर्गत आप ले सकते हो नज़दीकी क्षेत्रों में, बट रेंज हिल्स जो होगा विंध्यन का सदर्न सदर्न एक्सटेंशन में ही है। भोपाल, अब्दुल्लागंज, रायसेन वगैरह के जो क्षेत्र हैं वहाँ पर ये उसके नज़दीक देखने को मिलता है। उसके बाद में जो है UNESCO world heritage site Bhimbetka rock shelters वहाँ पर नज़दीक देखने को मिलेंगे। गिन्नौरगढ़ फोर्ट है, केरी महादेव, रातापानी डैम, जोलियापुर डैम, इनको सबको याद रखना। ये दो तीन बार पढ़ लेना ज़रा। केरी महादेव है, रातापानी डैम, जोलियापुर डैम, कभी कभी एकदम ज़्यादा डिटेल भी स्टेट पीएससी में भी पूछ सकते हैं या आपके UPSC में भी कई बार ये चीज़ें आ सकती हैं। वहाँ पर अपने को मालूम है कि बारिश वगैरह हो जाती तो डेसिडियस ही है, लेकिन डेसिडियस में वो ज़्यादातर एक तरह से आप कह सकते हो ड्राई डेसिडियस या मॉइस्ट डेसिडियस, ये सारे फॉरेस्ट जो हैं अपने को देखने को मिल जाते हैं, ठीक है। इसके बाद में फ्लोरा फोना में मतलब जीव जंतुओं में तो ठीक है, टाइगर का भी थोड़ा सा ध्यान रख सकते हो आप, क्योंकि नज़दीकी सतपुड़ा है और वो टाइगर रिजर्व भी है। ये नहीं है लेकिन टाइगर के लिए फेमस है, मतलब थोड़ा बहुत तो आना जाना बफर रीजन में आ ही जाता है। इसके बाद में यदि हम लोग थोड़ा सा ध्यान दें कि वही मैं आपसे कह रहा हूँ कि टाइगर रिजर्व को अभी ऐसे डिक्लेयर नहीं किया गया, लेकिन काफ़ी चीज़ें आपको उससे संबंधित मिल जाती हैं। अब भैया ऐसा है कि जो वल्चर से संबंधित आपको पता होगा, ड्रग टेक्निकल एडवाइजरी बोर्ड के द्वारा जो है फाइनली प्रोहिबिशन एग्री कर लिया गया है कि आप सेल डिस्ट्रीब्यूशन नहीं कर सकते कीटोप्रोफेन का और एसिलोफिनेक का, क्योंकि इनडायरेक्टली ये जब वल्चर्स में जाता है जो डेड एनिमल्स के बाद, तो फिर इनके वही किडनी फेलियर और इनके साथ दोबारा जो समस्या हो सकती है जो डाइक्लोफिनेक के दौरान हुआ था। डाइक्लोफिनेक ऑलरेडी बैन है, तो डाइक्लोफिनेक ऑलरेडी बैन है। उसके बाद में एक तरह से इनको हम पहले यूज़ कर रहे होते थे फॉर कि भाई पेन किलर्स की तरह, इन्फ्लेमेटरी ड्रग्स की तरह, लेकिन बाद में फिर ये वेटनरी प्रैक्टिसेस के लिए कंपेरेटिवली कम कर दी गई। तो ये थोड़ा सा ध्यान रखना है कि इन पे भी थोड़ी सी चर्चा हो रही है।
जोहा राइस याद रखना है। जोहा राइस कहाँ का है भैया? तो इंडिजीनियस राइस ऑफ असम, अच्छे से पढ़ लेना, ठीक है। बड़ा गजब का अरोमा होता है इसका, ग्रेन वगैरह सब चीज़ हम लोग नॉर्मली ये बासमती की तरह ही दिखेगा आपको, मतलब खुशबू के मामले में। और खरीफ सीज़न है, ये बेसिक ज्ञान अपने को याद रखना है। साथ ही साथ अलग अलग उसके मिनरल्स कंटेंट है, ज्योग्राफिकल इंडिकेशन टैग भी जो है वो जीआई टैग मिल गया है, तो जोहा राइस असम का ये याद रखें आप लोग। उसके बाद में नॉर्मली यदि हम लोग उसमें थोड़ा सा ऑब्जर्वेशन करें तो ये जो राइस की वैरायटी है उसमें कुछ अनसैचुरेटेड फैटी एसिड्स भी हैं, दैट इज़ लिनोलेइक और लिनोलेइक ओमेगा थ्री में, मतलब इन द सेंस कि एक लिनोलेइक है और एक लिनोनेइक है, ठीक है। ओमेगा सिक्स और ओमेगा थ्री एसिड ये बड़े अच्छे मिनरल्स, मतलब मिनरल्स इन द सेंस की एसिड्स हैं। और स्पेशली जो एक तरह से कार्डियोवास्कुलर डिसीज़ होते हैं हार्ट से रिलेटेड, उसमें इनका काफ़ी ज़्यादा इस्तेमाल होता है, ठीक है। तो ये थोड़ा सा जो है ध्यान रखना। उसके बाद में डायबिटीज़ वगैरह के भी कुछ फैक्ट आप चाहें तो पढ़ सकते हैं, हालांकि साइंस टेक में आप पढ़ते रहते हो। तो इंसुलिन वाली ये लाइन काम के रख लेना, it is a hormone that regulates the blood glucose, non communicable disease है, ये एक दो स्टेटमेंट पढ़ के रखना। टुंड्रा वर्ड आपको पता होगा, ठंडे क्षेत्रों में हम लोग यूज़ करते हैं, तो ये भी न्यूज़ में था कि टुंड्रा अब क्या बर्फ़ पिघल रहा है, बर्फ़ पिघल रहा है तो मतलब बर्फ़ पिघलते पिघलते हमें एक चीज़ हम लोग क्या देख रहे हैं कि ओवरऑल वहाँ की जो बायोडाइवर्सिटी वो भी चली जा रही है। भाई किसी क्षेत्र का स्नो मेल्ट होना मतलब ओवरऑल हैबिटेट डिस्टर्ब होना, तो बहुत सारे ऐसे जीव जंतु हैं जिनके वो भी डिसअपियरेंस हो रहे हैं आइस के साथ साथ, मतलब टुंड्रा बायोम जो है वो डिस्टर्ब हो रहा है, वेजिटेशन जो थे उनके वो डिस्टर्ब हो रहा है वहाँ के, तो उससे संबंधित ये काफ़ी ज़्यादा चर्चा में था। लेकिन ठीक है, टुंड्रा बेसिक पता होना चाहिए। टुंड्रा मतलब बर्फ़ वाले जो क्षेत्र होते हैं, ग्लोबल वार्मिंग से इसका असर हो रहा है। मेंस में एक लाइन इसके बारे में आप लिख सकते हो इम्पैक्ट्स में। देवरीगढ़ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी आपको याद होना चाहिए कि ये जो है कहाँ पर है, तो ये उड़ीसा में, एटलीस्ट ये थोड़ा सा न्यूज़ में था, इस बात को इसको थोड़ा सा याद रखें। ऑरोरा क्या होता है, ऑरोरा भी था न्यूज़ में। ऑरोरा में आपको एक चीज़ पता होनी चाहिए कि ऑरोरा जो है वो इस तरह से पहले तो ये सिस्टम समझ लो, ये अपना अर्थ दिखाई दे रहा होगा आपको। अब इस अर्थ के रीजन में आपको मालूम है ये पोलर रीजन्स में यहाँ तक ये हमारा पोलर रीजन के पास अर्थ का मैग्नेटिक पोलैरिटी भी होती है, मैग्नेटिक फील्ड होता है अर्थ में। भाई कोई भी चीज़ रोटेट कर रही है, अब हमें मालूम है अर्थ का इंटीरियर हमारा क्या है, कोर से बना हुआ है, आयरन से, और उसके बाद में मैग्मा उसके चारों ओर घूमता है, आउटर कोर लिक्विड स्टेज में है, तो उसके घूमने से आप ये कह सकते हो कि एक मैग्नेटिक फील्ड जनरेट होती है। तो ये अपने अर्थ की मैग्नेटिक फील्ड हो गई, ये जो ब्लू कलर पर्पल कलर दिखाई दे रहा है आपको।
अब जब सोलर फ्लेयर्स आके, सोलर विंड जब आके यहाँ टकराती हैं, तो सोलर विंड्स के टकराने से और मैग्नेटिक फील्ड के इंटरेक्शन से जो यहाँ पर एटम्स से जो इलेक्ट्रॉन्स वगैरह जो है एक तरह से एक्साइट होकर फोटोन रिलीज़ करते हैं, एक लाइट रिलीज़ हो रहा है, उसको हम ऑरोराज कह रहे हैं। तो ऑरोराज में हमेशा याद रखना सनलाइट मतलब सन से जो आने वाली एनर्जी है और जो अर्थ की मैग्नेटिक फील्ड है उसके बीच का इंटरेक्शन है वो, ठीक है। तो interaction of charge particles of electron and proton of solar winds with the atom of atmosphere occurs near the north और साउथ पोल्स, और वहाँ पे जनरली ये मैग्नेटिक फील्ड से जब टकरा रही होती हैं तो उस दौरान आप ये कह सकते हो कि फोटोन रिलीज़ होता है और फिर आ, एक ऑरोरा, एक लाइटिंग जो है वो जनरेट होती है। नॉर्थ में बोरियलिस कहते हैं और साउथ में ऑस्ट्रालिस कहते हैं, ये याद रखना। ऑस्ट्रेलिया से ऑस्ट्रालिस साउथ वाला आप याद रख सकते हो। तो कार्बन डाइऑक्साइड्स के जो एटम्स हैं उससे भी रिलेटेड है ये, थोड़ा सा एक रिसर्च आई है कि जो ये एटम्स वगैरह इंटरेक्ट हो रहे हैं उसमें कार्बन डाइऑक्साइड का भी जो है कंपेरेटिवली काफ़ी ज़्यादा रोल है, ठीक है। सो ये चीज़ थोड़ी सी याद रखना। कार्बन डाइऑक्साइड से भी ये बात याद रखना कि when carbon जो मोनोऑक्साइड है मॉलिक्यूल्स अबाउट लगभग आप ये कह सकते हो कि ट्रोपोस्फियर के और ऊपर आप जब जाओगे कंपेरेटिवली एटमॉस्फेयर के रीजन्स में, तो वहाँ पर आपको ये चीज़ें देखने को मिलती हैं कि तब ये ऑरोरा डेवलप होता है, तो उसमें कार्बन डाइऑक्साइड के मॉलिक्यूल अलग अलग एटम्स भी आपको ये जैसी चीज़ें जो हैं देखने को मिल जाएंगी। It means that कि सीओ का रोल है, ये बात एक स्टेटमेंट आप एक नए अपडेट में जोड़ लीजिएगा, ठीक है। गिनी बिसो कैपिटल याद रख लेना भैया, गिनी की बिसो की जो कैपिटल है बिसो वाला रीजन अफ्रीका की कंट्री है। अब इसमें कुछ नहीं है, कैशू क्रॉप्स के लिए जो है थोड़ा सा न्यूज़ में है ये कि exports almost the entire cashew crops around percent to, जिसको आप कह सकते हो कि India for the processing in the sense कि लगभग मोस्ट ऑफ द इसका जो जितना एंटायर कैशू क्रॉप्स है मोस्ट ऑफ द पार्ट इसका इंडिया की तरफ आता है। अब इसीलिए ये न्यूज़ में है, तो थोड़ा सा कल को ये भी आ सकता है कि कैशू क्रॉप्स कहाँ पर लग रहे हैं, उसके बाद में इंडिया कहाँ से ला रहा है, ऐसे सवाल भी पूछे जा सकते हैं। बाकी उसके आसपास लैंडलॉक नहीं है, याद रखना, भूलना मत। बिहार ने भी जो है फ्लड और ड्रॉट का एक प्रॉपर मैनेजमेंट सिस्टम बना लिया है, क्योंकि अब बढ़ते बारिश के चलते चीज़ों को तो एक एंटी इरोजन वर्क किया है रिसेंटली। ये एग्जांपल्स दे सकते हैं आप अपने मेंस आंसर राइटिंग में कि इस तरह के स्टेट्स जो है इनिशिएटिव लेते हैं। करीब करीब 200 मतलब 300 प्लेसेस के आसपास जहाँ पर फ्लड आ सकती है वहाँ पर एंटी इरोजन वर्क किया कि भाई बाढ़ के आने से इरोजन ज़रा कंपेरेटिवली कम हो जाए, ठीक है। उसके साथ साथ फ्लड के इम्पैक्ट्स को कम करने के लिए अर्ली वार्निंग सिस्टम जो है उसको निकाला गया, अर्ली वार्निंग सिस्टम जो है लाया गया है। डीजल की सब्सिडी दे दी कि भाई लोगों को डीजल थोड़ा सा कम उसमें दे दिया जाए किसानों को स्पेशली, ताकि फसल वगैरह लगाते समय इन पे ज़्यादा खर्चा ना आए। इनडायरेक्टली हेल्प ही कर रहे हैं ताकि एग्रीकल्चर वगैरह ठीक से हो पाए और टाइम पे हो पाए और फूड सिक्योरिटी पर सवाल ना आए, इन तरह से।
और कुछ स्पेशली ये इस दौरान जो बाढ़ आती हैं, जो नदियाँ हैं, वो गंडक रिवर आपको याद रखनी है। तो ऐसी कुछ नदियाँ हैं बिहार की, जैसे कोसी पढ़ते ही हम लोग, उसमें कमला उसकी ट्रिब्यूटरी एक और याद कर लो, एक बागमती रिवर है, ठीक है, बागमती रिवर को भी आप पढ़ सकते हो। तो उस चीज़ को जो है थोड़ा सा ध्यान रखना है। River Bagmati, river Kamla, river Kosi, ये सब बिहार की नदियाँ हैं। तो कोसी में कमला, बागमती, महानंदा, और ये मतलब अभी समझाने से मतलब ऐसा लग रहा है कि आप एक बार मेरी क्लास देख लेना, गंग, गंगा रिवर सिस्टम जो है उसकी, मतलब दो तीन दिनों में हम सिर्फ यही पढ़ रहे होते हैं, मतलब मज़ा आ जाएगा आपको। नीचे स्पेशल क्लास की लिंक है, ठीक है। क्लाइमेट शिफ्ट इंडेक्स क्या है? तो एक तरह से आप ये कह सकते हो कि हर दिन क्लाइमेट चेंज से क्या फ़र्क पड़ रहा है वो चीज़ बताता है ये। ध्यान से सुन लेना मेरी बात, हर दिन क्या क्लाइमेट से क्या चीज़ें फ़र्क पड़ रही, क्लाइमेट चेंज हो रहा है हमें मालूम है, तो डेली टेम्परेचर से क्या क्या फ़र्क पड़ता है वो क्लाइमेट शिफ्ट इंडेक्स कहलाता है। टेम्परेचर का इन्फ्लुएंस बता रहा है किस स्केल पे जो है डेली रेंज चेंज हो जाती हैं, positive levels, negative levels, magnitude of influence, ये सब आ, आपको पीडीएफ में मिल जाएगा। लेकिन जैसे मान लो उदाहरण के तौर पे हर दिन कितना टेम्परेचर कम ज़्यादा हो रहा है उस पर टेम्परेचर इन्फ्लुएंस बता देगा वो आपको। इसके बाद में फॉर एग्जांपल यदि हम बात करें कि positive levels in the sense कि कितना तापमान बढ़ा क्लाइमेट चेंज से, कितना कम हुआ, कितना ज़्यादा इन्फ्लुएंस हुआ है, उसके बाद में वो कहता है कि भाई किस फ्रिक्वेंसी पे बार बार चेंज हो रहा है, ये सारी चीज़ों में क्लाइमेट शिफ्ट इंडेक्स आता है। ज़्यादा इतना काम का नहीं, लेकिन ठीक है, थोड़ा सा ध्यान रखें ये। इसके बाद में अगला देश है बेल्जियम। बेल्जियम आपको मालूम है, बेल्जियम ब्रुसेल्स यूरोप में जाना पड़ेगा अपने को। तो ये वर्ल्ड मैप है, यूरोप अपने को मालूम है नॉर्थ में, वहाँ पर ये आपको देखने को मिल रहा है। तो ये सारी चीज़ें अपने को अच्छे से पढ़नी है कि बेल्जियम लैंडलॉक कंट्री नहीं है। एंटवर्प यहाँ पर वो याद रखना है, डायमंड ट्रेडिंग के लिए फेमस है। पड़ोसी इसका नीदरलैंड है, इधर फ्रांस देखने को मिल जाएगा, तो इनको पढ़ लीजिएगा भैया। अब East Africa and the Great Lake region, कई बार पूछते हैं ये इगैल रीजन क्या होता है, तो यही नहीं समझ में आ रहा, फुल फॉर्म ही नहीं पता है क्या है। बट ध्यान दें ये कॉन्टेक्स्ट इसका ये है कि यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा बड़े लोग, बड़े स्तर पर लोग इंटरनली डिस्प्लेस हो रहे हैं, माइग्रेशन को बढ़ावा मिल रहा है, क्योंकि नो डाउट आप ये कह सकते हो कि इन क्षेत्रों में काफ़ी ज़्यादा समस्याएं आ रही हैं रिलेटेड विद environment, एग्रीकल्चर और ये सारी चीज़ें। तो इसमें काफ़ी ज़्यादा बड़े स्तर पर क्लाइमेट चेंज को भी लेकर बात कर सकते हो इसमें आप, कि एक रिपोर्ट आई है by United Nation High Commissioner for Refugees at the UN Refugee Agency, उसमें बताया कि इंटरनली डिस्प्लेस्ड पर्सनस हैं इतने करीब, काफ़ी ज़्यादा डिस्प्लेस हुए हैं। तो ये कौन सा क्षेत्र है, तो ये वाला याद रखना। Eritrea, Djibouti, Ethiopia, Somalia, Kenya, Tanzania, Uganda, Rwanda, Burundi, Sudan, ठीक है, ये सारे जो हैं किसमें आएंगे, E H A G L, East Africa and the Great Lake region. By the way थोड़ा नॉलेज अपने को ग्रेट लेक का भी होना चाहिए कि कहाँ पर, तो ये वर्ल्ड मैप की सीरीज़ में नीचे मैप में आपको लिंक मिल जाएगी, सब याद करा दिए मैंने, तुर्काना, एल्बर्ट, ठीक है। कुछ नए हैं जो आप न्यूज़ में मतलब पेपर में थे, जैसे लेक कीवू पढ़ सकते हो आप, मवेरू पढ़ सकते हो, ठीक है। कीवू कहाँ मिल रहा है, तो ये रवांडा और डीआरसी के बीच में है।
लो, रवांडा और डीआरसी के बीच में मिलेगा। मवेरू जो है आपको इधर मालावी, सॉरी अपना जाम्बिया जो है, जाम्बिया, जाम्बिया और डीआरसी के बीच में मिलेगा मवेरू, तो ये भी आप पढ़ना चाहें तो पढ़ सकते हो। क्योगा पढ़ना चाहें तो युगांडा और डीआरसी के बीच में देखने को मिले। तो ये सब रिफ्ट वैली के लेक्स हैं, ये नहीं है, ठीक है, ध्यान रखना। विक्टोरिया अलग होता है, ये पूरी रिफ्ट वैली का रीजन है। तो ये लेक्स को आप प्रैक्टिस कर सकते हैं, नहीं भी मन हो रहा हो प्रैक्टिस करने का तो क्लास देख लेना मेरी एक बार। इसके बाद में ये सारी चीज़ें मैंने इसमें कंटेंट इसका लेक्स का दे रखा है। इसके बाद में चेन्नई व्लादिवोस्टोक सी रूट्स के बारे में पता करना है कि भैया अभी जो है हम लोग ये है कि यहाँ से यहाँ तक एक सी रूट, अभी तो क्या बहुत टाइम लग जाता है यहाँ से यहाँ जाने में, रशिया तक चीज़ों कनेक्शन बनाने में, तो अब थोड़ी एक नई प्लानिंग हो रही है कि भाई यहाँ से यहाँ तक ये सी रूट को डेवलप कर लिया जाए। मतलब सीधी सी कहानी है कि इंडिया जो प्लान कर रही है लॉन्च मेजर कनेक्टिविटी इनिशिएटिव किसके साथ करेगी ये, तो ये चेन्नई से रशिया का जो व्लादिवोस्टोक पोर्ट है, ये व्लादिवोस्टोक रीजन यहाँ पे है रशिया का, इधर इधर, ठीक है। तो सीधी सी कहानी, एक बार ये कनेक्शन हो जाएगा तो ये जितना भी पैसे, मतलब पैसा खर्चा समय, वो करीब करीब चालीस दिन लगते थे, वो करीब करीब अब जो है चौबीस दिनों में काम हो जाएगा हमारा। तो ये थोड़ा सा इससे रिलेटेड न्यूज़ आएगी, ध्यान रखना। फ्लैश फ्लड्स, इससे थोड़ा क्या होगा, चाइना की तरफ उधर भी हम जाएंगे थोड़ा, तो फ़र्क तो पड़ता ही है सर। भारत का भी जो है वर्चस्व ज़रा बनेगा और उस क्षेत्रों में देखेंगे हम कि किस तरह से जो है और डेवलपमेंट हो रहा है। फ्लैश फ्लड कई बार ये शब्द मिलेगा आपको। फ्लैश फ्लड एक तरह से कह सकते हो कि जो छः घंटे के अंदर इसमें बाढ़ ले आए, यूएस मेट्रोलॉजिकल एजेंसी तो यही कहती है। बट कई बार हमारे भारत में तो हम क्या देखते हैं कि तेज़ बारिश हुई, मिट्टी वगैरह में पानी जो है रुका थोड़ी देर एक समय तक, अब क्या होगा कि ज़्यादा बारिश एक टाइम इतनी ज़्यादा हो जाएगी कि वो पूरा मलबा जो है नीचे बह जाएगा। तो इकट्ठा एकदम से जब बारिश आ जाती है उस दौरान वो फ्लैश फ्लैश से ही समझ में आ जाएगा बहुत तेज़ी से जो आई हुई बाढ़। तो कई बार मेंस के लेवल पे भी ये क्वेश्चन आ सकता है कि हैवी रेन फ्लैश फ्लड जो है वो क्यों आती है। तो हैवी रेन से जब ये डेबरी जो है या कह सकते हो कि मलबा जब इकट्ठा हो जाता है तो एक साथ फिर वो या तो कहीं क्लाउड बस्ट हो गया या बहुत तेज़ बारिश हो गई, उस दौरान ये सारी चीज़ें मतलब आपको देखने को मिल सकती हैं। तो फ्लैश फ्लड का मतलब तुरंत तीव्रता से आई बाढ़, ठीक है। अब ये ज़्यादा तनावदेह या ऐसी क्यों होती है, क्यों समस्याजनक क्यों, क्योंकि अपने को मालूम है बहुत ज़्यादा ये एक्सट्रीम फोर्स वेलोसिटी से आती हैं, काफ़ी ज़्यादा नुकसान कर सकती हैं, बहुत सारी चीज़ें इसमें लिखी हुई हैं। हिंदी का भी कंटेंट आपको एज इट इज़ मिल जाएगा। कुछ जी आई टैग्स मिले हैं यूपी में, ध्यान रखना भैया। अमरोहा ढोलक, ठीक है, महोबा गौरा पत्थर हस्तशिल्प है, उसके बाद में मैनपुरी तरकाशी है, संभल हॉर्न क्राफ्ट है, बागपत होम फर्निशिंग है, बाराबंकी हैंडलूम प्रोडक्ट है, कालपी हैंडमेड पेपर है। इनको देखना, ये थोड़े से जीआई टैग है उत्तर प्रदेश के, तो एक ही साथ अपन ने लिख दिए हैं। इसके बाद में उत्प्रेरक उन्नत तकनीकी प्रदर्शन केंद्र, उत्प्रेरक समझना बहुत बेसिक चीज़ है, किसके द्वारा शुरू किया गया, मिनिस्ट्री ऑफ पावर। इनका मानना यह है कि आप अब ऐसी टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करो जो एनर्जी एफिशिएंट हो। अब आप कोई भी चीज़ टेक्नोलॉजी बनाओगे तो ऐसा नहीं होना चाहिए ना कि ज़्यादा उसमें बिजली की खपत हो रही है। तो ब्यूरो ऑफ एनर्जी एफिशिएंसी के द्वारा ये सेटअप किया गया है कि भाई एक सेंटर कि हम हमें बढ़ावा देना है एनर्जी एफिशिएंसी टेक्नोलॉजी का इंडस्ट्रीज़ में, ताकि हम थोड़ा सा और, क्योंकि आप इधर तो आप सोलर लगा रहे हैं और जो है सोलर प्रोजेक्ट की बातें कर रहे हो, लाइट वही पीला वाला जला रहे हो, क्या मतलब है। तो ऐसे टेक्नोलॉजी की भी कहानी है कि टेक्नोलॉजी में आपको बढ़ावा बेहतर करना पड़ेगा ताकि एनर्जी एफिशिएंट बने सारी चीज़ें, ठीक है। National surveillance programme for aquatic animal diseases, ये भी थोड़ा सा याद रखना कि जो भी एक्वेटिक एनिमल हैं उनकी जब बीमारियां फैल जाती हैं तो फिर उन पे कौन ध्यान देगा। तो एक proper union ministry for fisheries animal husbandry dairying जो है उनके द्वारा लॉन्च की गई है रिपोर्ट फिश डिसीज़ ऐप। तो उसमें फिश डिसीज़ के बारे में जो है सारे एक तरह से रिपोजिटरी के लिए है, किसके द्वारा बनाया गया है, तो of course national bureau of fish genetic resources, ठीक है, under the surveillance programme for aquatic animal diseases. इसके बाद में मंत्रालय थोड़ा सा याद रखना, प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना के तहत इसको इम्प्लीमेंट किया गया है। ये जितने भी डिस्ट्रीब्यूशन है फिशेज़ का या उनकी जो इन्फॉर्मेशन है उनके बारे में उसका एक कलेक्शन बनाएगी, उसके बारे में इन्फॉर्मेशन रखेगा। तो ये एक थोड़ा सा इनके बारे में अपडेट है जो याद रख सकते हैं आप, मेंस में भी इसका आप यूज़ कर सकते हैं। ग्लोबल environment जो फैसिलिटी है उनकी मीटिंग हुई है भैया ब्राज़ील में सिक्सटी फोर्थ। उसमें सीधी सी कहानी है कि काफ़ी ये वो है पैसे देने की व्यवस्था है, ये जितने क्लाइमेट बायोडाइवर्सिटी इनके लिए environment का काफ़ी मेजर टॉपिक होता है ये। तो इसमें जो है इस बार फिर से अप्रूव हो गए हैं करीब काफ़ी पैसे क्लाइमेट बायोडाइवर्सिटी और पॉल्यूशन जो पॉल्यूशन क्राइसिस है उस चीज़ को टैकल करने के लिए। एक सौ छत्तीस देशों में आया है ये और करीब करीब तेईस टारगेट्स जो हैं coming Montreal global biodiversity framework के, जो इस बार बायोडाइवर्सिटी का इसका भी पूरा वीडियो बनाया हुआ है मैंने, इसको भी आप इसी चैनल पे पूरा डिटेल देख सकते हो। तो जो टारगेट्स लिए हमने बायोडाइवर्सिटी को ठीक रखने के लिए, उसके लिए पैसे जो हैं ये एक तरह से अप्रूव हुए हैं, ठीक है। जीएफ क्या है, तो वही मैंने आपको बताया कि एक पार्टनरशिप है अलग अलग इन्वायरमेंटल इशूज़ पे जो काम करती है, जो पैसे के लिए मतलब फंड वगैरह प्रोवाइड कर रही होती है, किन किन चीज़ों पे काम कर रही होती है ये, तो कन्वेंशन ऑन बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी, ये क्लाइमेट चेंज से संबंधित है, पॉल्यूटेंट्स जो हमें लोगों को दूर करने हैं, ठीक है, जो स्टॉकहोम कन्वेंशन है, उसके बाद में United Nation convention to combat desertification है, मतलब ओवरऑल बायोडाइवर्सिटी क्लाइमेट चेंज इन पे जो भी फाइनेंशियल मैकेनिज्म है उसको ये रखता है। इसमें नो डाउट हम ये कह सकते हैं कि बहुत सारे देश ऑफ कोर्स लगभग जितने भी देश हैं कंट्रीज़ वो इसके अंतर्गत आते हैं। दूसरी इंपॉर्टेंट बात इसमें यह है कि ओवरऑल इसका सेक्रेटरीट वॉशिंगटन डीसी में आपको देखने को मिल जाएगा, वो भी आप लोग ध्यान रख सकते हो। तो ये कुछ बेसिक ज्ञान है जो ओवरऑल आप पढ़ सकते हो, ये पीडीएफ में आपको मिल ही जाएगा पूरा कंटेंट, आराम से रीड करना, बट ये कॉन्टेक्स्ट भूलना मत, ये बहुत काम की न्यूज़ थी।
थोड़ी ज़्यादा है लेकिन ठीक है, थी तो पढ़ना पड़ेगा। कोड सबको पता है S G Y T one zero, इसका इस्तेमाल करो जब भी आप सब्सक्रिप्शन लो। आज से नए बैच प्रारंभ हो रहे हैं, कल ये लास्ट डेट है फिफ्टी परसेंट डिस्काउंट का। इंडिया के बेस्ट एजुकेटर से बेस्ट लर्निंग ले सकते हो, कंप्लीट प्रिपरेशन कर सकते हो, एक सीक्वेंस में कर सकते हो, समय बचा कर। तो कोड आप जो है इस्तेमाल करें S G Y T one zero, fifty percent discount. Link नीचे मिल जाएगी। पी डी एफ के लिए भी आपको टेलीग्राम या वेबसाइट पर आप जा सकते हैं, एक दो दिनों में पी डी एफ दे दूंगा। Thank you.